सो हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आज के होने वाले पीएसएल मैच की, जो कि होगी आपको कराची किंग वर्सेस Peshawar Zalmi के बीच में। दोस्तों इंपॉर्टेंट ये मुकाबला है और आज दो मैच होगी इंपॉर्टेंट। एक तो वुमेन प्रीमियर लीग की होगी, उसका भी मैं आपको टीम अपलोड कर दूंगा जो कि गुजरात वर्सेस यूपी वुमेन के बीच में है। एंड एक और मैच आपको होने वाला है। सो ये सभी का मैं आपको टीम अपडेट करूंगा, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जिससे आपको अपडेट छूट ना जाए। बात करते हैं आज के मैच की, जो कि है कराची वर्सेस पेशावर की। सो पहले आप टीम का प्रीव्यू देख लो, मैंने टीम बना के रखा हुआ है। सो आप इसका पहले प्रीव्यू देख लो। सो जिन लोगों के पास पूरा वीडियो देखने का टाइम नहीं है वो इस टीम के साथ हेड टू हेड खेल सकते हो, ठीक है। हेड टू हेड यानी कि दो मेंबर की लीग, और अगर थोड़ा रिस्क ले सको तो चार मेंबर के लीग तक आप इस टीम के साथ ज्वाइन कर सकते हो। बाबर आजम मेरे कैप्टन है, सह अयूब मेरे वाइस कैप्टन है और बाकी मेरी टीम प्रीव्यू ये रही। देन हर एक इन्फॉर्मेशन के साथ आज की इस वीडियो में आपको बनाने वाला हूँ pitch report, team report, match report, match analyse. तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं बाकी सारी के इन्फॉर्मेशन। सो, सबसे पहले हम लोग प्लेइंग 11 देखते हैं, उसके बाद बाकी सारी इन्फॉर्मेशन चेकआउट करेंगे। तो प्लेइंग 11 जो कि कराची किंग से हो जाती है और कराची किंग अपना पाँच में से तीन मैच हार के आ रही है, लास्ट मैच जीत के आ रही है, तो मनोबल बढ़ा हुआ है, बट फिर भी लास्ट मैच हार के जीत के आ रही है। तो ये चीज़ सबका भी ध्यान रखते हुए आपको टीम क्रिएट करना है। विकेट कीपर के तौर पे टीम सैपेट प्लस ओपनिंग करेंगे जेम्स विंस के साथ। उसके बाद सैन मसूद हो जाते हैं, टीम के कैप्टन है, और किरण पोलार्ड। दोस्तों किरण पोलार्ड की भूमिका चार नंबर पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लस बॉलिंग भी करा रहे हैं। देन शोएब मलिक हो जाते हैं, इरफान खान, अनवर अली और अराफत मिन्हास, हसन अली और जाहिद मसूद और बी मुजरवानी। अब यहाँ पे आप देखोगे तो इनके टीम में हमें दो तीन पिक प्लेयर हमें देखने को मिलते हैं। जैसे कि सबसे पहले तो एक हो जाते हैं अनवर अली जो कि बॉलिंग बहुत अच्छा कराते हैं, और यहाँ पे हसन अली जो जिनकी बॉलिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। सो ये दो बॉलर तो हमारे टीम में रहेंगे ही रहेंगे। उसके बाद हमारे पास ऑप्शन है टीम सैफर जो कि विकेट कीपर ऑप्शन से हो जाते हैं, और सैन मसूद, किरण पोलार्ड और शोएब मलिक। तो ये कुछ अच्छे ऑप्शन है, बट सातों प्लेयर को हम नहीं ले पाएंगे, इसमें से भी हम बेस्ट प्लेयर को चूज करेंगे। अ, कराची किंग के बेंच के ऑप्शन में भी बहुत सारे प्लेयर भरे पड़े हैं जो कि अच्छे अच्छे प्लेयर हैं। अच्छे प्लेयर में अगर आप देखोगे तो एक इमरान ताहिर है जो कि सीएसके की तरफ से खेलते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे तबरेज़ शम्सी है जो कि बहुत अच्छे प्लेयर है। इसके अलावा कुछ और नाम है जो कि उनके यंगस्टर है जिनको कभी भी चांस मिल सकता है, तो वो सभी अगर खेलते हैं तो भी ध्यान रखना ग्रैंड लीग के लिए एक अच्छे साबित होंगे। Peshawar Zalmi की बात की जाए तो Peshawar Zalmi बहुत अच्छे फॉर्म में, पाँच में से चार मैच जीती है, एक मैच हारी थी, वो भी स्ट्रॉन्गेस्ट टीम के खिलाफ, तो बहुत अच्छे फॉर्म में है एंड ज़्यादातर चांस है कि Peshawar Zalmi ही आज का मैच जीत जाएगी। देन यहाँ पे बात किया जाए प्लेइंग 11 की, तो प्लेइंग 11 में आपको सह अयूब जो कि एक बेहतरीन ऑप्शन है, हमारे टीम के आज के कैप्टन भी होंगे। बाबर आजम, जिनको मैं सोच रहा हूँ वाइस कैप्टन लेने का, टीम के कैप्टन भी है। मोहम्मद हरीश एक अटैकिंग प्लेयर है। देन हसीनुल्लाह खान भी एक अच्छे ऑप्शन होंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में, बट यहाँ पे मैं सैफर्ट के साथ जाऊँगा आज। कोहलर कैंडमोल जो कि एक अटैकिंग प्लेयर है, रोवन पॉवेल जिनके बारे में तो सब जानता ही है, बेहतरीन बॉलर भी है और बेहतरीन बैट्समैन भी है। आपको याद होगा ऋषभ पंत वाला एक मुकाबला जिसमें इन्होंने चार छक्के लगातार मार दिए थे, अगर दो छक्के और लगते तो मैच जीत जाती। उसके बाद जे अजमाल हो जाते हैं, मेहरम मोहताज, लुकबुट, नबीनुल हक, ये वही बंदा है जिसने राशिद खान से पंगा लिया था, और खुल्लम शहजाद। सो फिलहाल यहाँ पे देखोगे तो हमारे आज के टीम में नवीन उल हक है भी नहीं, क्योंकि इनका परफॉर्मेंस कुछ उतना अच्छा नहीं रहा है इस पीएसएल में। यहाँ पे हमारे बेंच में भी कुछ ऑप्शन है जिसमें से आप अगर अच्छे से देखोगे तो कुछ नाम को आप जरूर पहचानोगे। आसिफ अली को आप जानते होंगे, लुंगी नगरी जो कि एक बेहतरीन ऑलराउंडर है, देश के बेहतरीन ऑलराउंडर है, हुसैन तलत को भी आप जानते होंगे। बट अगर कोई खेलता है तो मैं आपको इन्फॉर्मेशन जरूर दूंगा, बाकी तो बेंच का आप नाम याद ना करो तो ही ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि पीएसएल में भरे पड़े बेंच में भी लोग भरे पड़े रहते हैं। पिच रिपोर्ट की बात कर लेते हैं। सो पिच कौन सी है? पिच आपको होने वाला है नेशनल स्टेडियम कराची, कराची का नेशनल स्टेडियम है। और इस पिच के बारे में अगर आप देखते हो, ये ऑल टाइम रिकॉर्ड है दोस्तों, और ये है पिछले कुछ पांच मैच का रिकॉर्ड, ठीक है। सो उसके हिसाब से आप अपना टीम क्रिएट करना, और ज़्यादातर इंपॉर्टेंट यही होता है पिछले कुछ पांच मैच का रिकॉर्ड, क्योंकि ऑल टाइम से हमें क्या लेना है। देन तो वैसे तो आप देखोगे the track at the national stadium in Karachi is helpful for batter, यानी कि सिंपल है, बैटिंग फ्रेंडली पिच है ये। Seam and swing at the start will slower ball and off cutter at the end can be good weapon in the arsenal of the bowler. So वैसे तो ये बैटिंग फ्रेंडली पिच है दोस्तों, लेकिन होगा क्या कि बॉलर को भी ये थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट करती है। लास्ट लाइन है team prefer to chase the total after winning the toss, यानी कि जो भी टीम टॉस जीतेगी वो टीम चेस करने का सोचेगी, यानी कि बॉलिंग चूज करेगी, क्योंकि इस पिच पे सेकंड में बैटिंग करना थोड़ा ज़्यादा आसान हो जाता है। एवरेज इनिंग की अगर बात किया जाए ऑल टाइम में 168 है एंड पिछले कुछ पांच मुकाबले में भी इसी के आसपास लगे, यानी कि 172 के आसपास इस पिच पे लग गए हैं। यहाँ पे अगर आप देखते हो तो 65% बैटिंग फ्रेंडली पिच है एंड 35% बॉलिंग फ्रेंडली पिच है, यानी कि बैट एक तरफा ये बैट्समैन को सपोर्ट करती है, तो आपके टीम में अच्छे अच्छे बैट्समैन जरूर होने चाहिए। एंड uh, यहाँ पे आप देखोगे तो आप ऐसे समझ सकते हो कि पेसर को 65% सपोर्ट करती है और स्पिनर को 35%, यानी कि अगर 10 विकेट गिरते हैं हर मैच में तो 10 में से आपको 7 विकेट ले जाते हैं पेसर और 3 विकेट ले जाते हैं स्पिनर। थोड़ा सा रेशियो ज़्यादा है स्पिनर का, लेकिन 3.5 विकेट तो होती नहीं है ना, सो मैंने 3 विकेट ही कहा है। देन अगर आप पिछला 5 मैच का रिकॉर्ड भी उठाते हो तो करीबन 46 विकेट गिरे हैं। 46 विकेट से आप ये समझ लो कि हर मैच में करीबन 20 विकेट होते हैं। 20 विकेट मान लो तो 20 विकेट में से यहाँ पे करीबन पाँच मुकाबला, यानी कि सौ विकेट हो गया। सौ विकेट में से करीबन छियालीस विकेट गिरे हैं मैच में, यानी कि आप ये समझ सकते हो कि एक इनिंग में करीबन तीन से लेकर चार, मैक्सिमम पाँच विकेट तक ही मैच में गिरती है, जिसमें से भी छियालीस विकेट में से न्यूट्रल दिख रहा है हमें। पेसर को करीबन 26 विकेट मिले हैं और 20 विकेट स्पिनर को मिले हैं, यानी कि ये जो रिकॉर्ड है ये धरा सहा रह गया पिछले पाँच मैच के हिसाब से। यानी कि आप ये समझो कि दोनों को कॉम्बिनेशन को मिला के आप टीम क्रिएट करोगे तो भी आपकी विनिंग चांस होगी, ऑल टाइम रिकॉर्ड पर जाओगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। सो ये रिकॉर्ड, बॉलिंग का रिकॉर्ड फिलहाल छोड़ दो एंड न्यू रिकॉर्ड के साथ जाओ। आप अपना टीम में दोनों को कॉम्बिनेशन को मिला के टीम बनाना, तभी आपकी एक विनिंग टीम होगी, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। सो ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी, आशा करता हूँ आपको ये साबित होगी कुछ information. So head to head की अगर बात करते हैं, इन दोनों के बीच में करीबन पाँच मुकाबले हुए हैं और जिसमें से पेशावर हमेशा फेवरेट पिक रही है, आठ मुकाबला पेशावर जीती है, कराची मात्र चार मुकाबला जीती है। सो एंड कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर है जो कि आप चाहो तो अपने टीम में रख सकते हो, बट चलो अब हम लोग विनिंग टीम देखते हैं कि कौन सा टीम हमारा आज की मैच की विनिंग टीम होगी। सो, आज हम लोग टीम देखने वाले हैं आपको Myfab11 में, और आशा करता हूं कि आपने इसमें ज्वाइन किया होगा। ज्वाइन नहीं किए हुए हो तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा। Refer Code तो आपको पता ही है, PGR है, PGR Refer Code का यूज कर लेना, आपको करीबन सौ रुपये का बोनस मिलेगा। Bonus usable links, free giveaway, ये सभी आपको इस एप्लीकेशन में मिल जाती है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसका लिंक डाल दूंगा। अगर आपको लिंक नहीं भी मिलता है तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो, Refer Code PGR use करना, आपको बोनस मिल जाएगी। अच्छी एप्लीकेशन है, मैं इसी में इन्वेस्ट करता हूँ, तो आपको भी सोचा बता दूँ। टीम देख लेते हैं। वैसे तो मैंने आपको जो स्टार्टिंग में टीम दिखाया था फिलहाल वही है, बट अगर टॉस के बाद कोई भी चेंज होगी तो मेरा टेलीग्राम एक बार चेक कर लेना। विकेट कीपर में टीम साइफर्ट, जब मैंने आपको प्लेइंग में समझाया था तभी मैंने आपको बताया था कि ये मेरे टीम में होंगे। बैटिंग सेक्शन में अस अयूब, then Babar Azam, Kieron Pollard. Allrounder में शोएब मलिक, अजमाल, रॉबर्ट पॉवेल। बॉलर के तौर पे यहाँ पे Luke Wood, Hasan Ali and M Hamza, Ayub. So ये मेरी टीम हो जाती है। कैप्टन में बाबर आजम, वाइस कैप्टन में अयूब हो जाते हैं। आप चाहो तो इसको चेंज भी कर सकते हो, बट ये आपके लक पे, कोई भी प्लेयर एक दो रन भी अगर ज़्यादा स्कोर कर देता है तो उसकी टीम जीतेगी। तो आपके लक पे है, आप किसको कैप्टन लोगे किसको वाइस कैप्टन लोगे, ठीक है। और कुछ अलग करना है तो फिर अलग कर सकते हो, सबसे अलग सबसे जुदा मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि किया करो, इससे क्या होगा कि आपकी विनिंग लाइनअप बनी रहती है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बब्बा ध्यान है, लव you all.